नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel AKR_technicaldost पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे
RC9 का आदेश हुआ है कि नहीं हुआ है, हुआ है तो फिर कहाँ है और कहाँ से हम उसको देख सकते हैं और कहाँ से ये पता कर सकते हैं कि RC9 में वर्णित जो वारिसान हैं वो दर्ज हो चुके हैं। तो उसके लिए हमको चलना है गूगल पर और टाइप करना है board dot U P dot N I C dot in और उसको सर्च कर लेना है। दोस्तों, सर्च करने पर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज शो होता है, राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश। यहाँ पर आपको मिलता है वरासत उत्तराधिकार धारा 33 हेतु आवेदन, इस पर हमें क्लिक कर देना है और इसके बाद इस लिंक पर भी क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर अंकित कर देना है जिस मोबाइल नंबर से आपने RC9 डाला था। दोस्तों, मैंने मोबाइल नंबर अंकित कर दिया है और OTP भेजने पर क्लिक कर दिया है। OTP आने का इंतज़ार करते हैं। कभी-कभी OTP आने में अधिक समय लग जाता है, तो ऐसी स्थिति में आप OTP पुनः प्राप्त करने पर क्लिक करके OTP पुनः प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा OTP आ चुका है, चलिए मैं देख लेता हूँ और मैं यहाँ पर भर देता हूँ। इसके बाद नीचे कैप्चा है और ये आपको कैप्चा भी फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद नीचे ब्लू कलर का बटन है लॉगिन करें, इस पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों, आपने अभी तक जितने इस मोबाइल नंबर से आवेदन कर रखे हैं वे सब आपके सामने शो हो जाते हैं। उनकी स्थिति यानी कि उनका स्टेटस क्या है वो भी आपके सामने शो हो जाता है। कौन सा आवेदन क्रमांक किस स्थिति पर है ये आप यहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों, जैसे ये आवेदन सफल हो चुका है, ये राजस्व निरीक्षक द्वारा सफलतापूर्वक आदेश पारित कर दिया गया है इस नंबर पर, और ये 20/7/2020 ईस्वी में दोस्तों ये डाला था और 3/8/2020 ईस्वी तक ये हो गया, यानी कि लगभग इसमें 13 से 15 दिन लगे हैं, 13 14 15 दिन ऐसे लगे हैं। इसके बाद अगर आप इसका पूरा विवरण देखना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। जो आपने फाइनल प्रिंट निकाला था वो आप यहाँ से देख सकते हैं। ये किसके नाम से थी, इसमें वारिसान कौन थे, इसमें यानी कि वारिस कौन थे, किस गांव की थी, कौन क्या खाता नंबर था, वो सब आप यहाँ देख सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ईश्वरी और अपार सिंह, ये खाता नंबर है, जड़वड़ की ज़मीन है। इस प्रकार से आप यहाँ देख सकते हैं खसरा नंबर क्या था, गाटे का यूनिक कोड क्या है, गाटे का कुल क्षेत्रफल क्या है और मृतक कौन था, मृतक की मृत्यु तिथि क्या थी, ये सब आप यहाँ से देख सकते हैं। ये फाइनल प्रिंट था RC9 का। इसके बाद दोस्तों ये जैसे 411 इसमें नंबर है, खाता संख्या, इसमें बहुत सारे नंबर हैं। चलिए 411 पे ही देख लेते हैं। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें जाना है मेन पेज पर राजस्व परिषद के, और इस पर हमें यहाँ पर भूलेख खतौनी पर क्लिक करना है। भूलेख खतौनी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश भूलेख खतौनी की साइट खुल जाती है और यहाँ पर खतौनी अधिकार अभिलेख की नकल देखे पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कैप्चा आ रहा है, इस कैप्चा को भी आपको फिल कर देना है। कैप्चा फिल करने के बाद नीचे सबमिट का बटन आ रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर मिलता है हमें जनपद चुने, जनपद यानी कि जिला चुने, तो आपको जिला चुन लेना है। जिस भी गांव की ज़मीन है उसका ज़िला क्या है उसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद तहसील क्या है उसे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद ज़मीन किस गांव की थी उसे सेलेक्ट करना है। जैसे दोस्तों इस मैंने जो RC9 कर रखी थी ये जड़वड़ की थी, तो मैंने जड़वड़ की ज़मीन पर क्लिक करा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं खसरा गाटा संख्या द्वारा खोजें, यानी कि आप अपनी ज़मीन को खसरा गाटा संख्या से या खाता संख्या से या खातेदार के नाम द्वारा या नामांतरण दिनांक से खोज सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे खाता संख्या द्वारा खोजने की। दोस्तों सबसे ईजी है खाता संख्या द्वारा खोजना। तो हमने दोस्तों ये 411 नंबर है, वैसे और भी बहुत सारे नंबर है इसमें, आप कोई भी नंबर से देख सकते हैं। तो दोस्तों हमने 411 सेलेक्ट किया और 411 पर हम देखते हैं कि 411 पर नाम दर्ज हुए हैं वारिसों के या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने टाइप किया 411 और खोजे बटन पर क्लिक करा। दोस्तों अगर आप यहाँ पर ये देखो दोस्तों कुछ नाम आ रहे हैं, अगर आप इनमें नाम में सर्च करेंगे तो जो वारिसों के नाम है वो ये आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों जब यहाँ पर नहीं मिलेंगे तो फिर वे कहाँ हैं, उसके लिए हमको उद्धरण देखे पर क्लिक करना होगा। ऊपर दोस्तों आप ग्रीन बटन देख रहे होंगे उद्धरण देखें, इस पर हमें क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों फिर से एक कैप्चा फिल करना होता है, ये कैप्चा हम फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद दोस्तों कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है और कंटिन्यू बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको भूलेख खतौनी की आपके सामने नकल आ जाती है। दोस्तों ये इतने सारे नाम हैं, लेकिन दोस्तों इनका नाम जो वारिस हैं उनका नाम इसमें नहीं है। तो दोस्तों उनका नाम कहाँ है वो जानने के लिए दोस्तों ये देखिए यहाँ पर आदेश लिखा है और आदेश के नीचे दोस्तों बहुत सारे आदेश हैं। तो दोस्तों इनका नाम इस इन आदेशों में मिलेगा। देखते हैं कहाँ पर है उनका नाम और कहाँ है विरासत का आदेश। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे बैंक लोन के आदेश पड़े हैं और भी बहुत सारे आदेश हैं।
तो चेक करते हैं कहाँ पर है ये विक्रेता क्रेताओं के आदेश हैं। दोस्तों ये मिल गया हमें लास्ट वाला। चौदह सौ अट्ठाईस फसली आदेशानुसार श्रीमान राजस्व निरीक्षक ककरौली ने आवेदन संख्या इसी को दिनांक तीन आठ दो हज़ार बीस को आदेश हुआ कि खाता संख्या इतने इतने से मृतक खातेदार स्वामी सॉरी मवासी उर्फ माछी पुत्र भोले के स्थान पर ईश्वरी पत्नी मवासी उर्फ माछी, ये दो, दोस्तों आप देख रहे होंगे इनके नाम बतौर वारिस दर्ज होवें। दोस्तों दोनों नाम आ रहे हैं, ये वारिस थे, यहाँ पे ये दर्ज हो चुके हैं। इस प्रकार से दोस्तों आप चाहें तो अब किसी भी अपने आरसी जो आपने RC9 करी है, सबसे पहले तो आप उसका स्टेटस देखिए कि वो सफलतापूर्वक आदेश हो चुका है कि नहीं हुआ है उस पर। इसलिए मैंने सबसे पहले यही देखने के लिए कहा कि आप सबसे पहले अपने आवेदन क्रमांक का स्टेटस देखें कि वो स्टेटस क्या है। उसके बाद जब आप देखें क्या वो सफलतापूर्वक आदेश हो चुका है तो फिर अपनी खतौनी पर जाइए, भूले खतौनी, उसको चेक करिए और चेक करिए कि वारिसों के नाम बतौर वारिस दर्ज हुए हैं कि नहीं।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, कमेंट्स कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि जो आने वाली वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको अपना आप ही मिल जाएगी अगर आप बेल आइकन पर क्लिक कर देंगे। अच्छा दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।